नमस्कार, Headlines Bihar देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ बिरजू सिंह। Bihar में 24 सीटों पर होने वाले स्थानीय निकाय कोटे से एमएलसी चुनाव को लेकर तमाम राजनीतिक दलों द्वारा उम्मीदवारों की सूची जारी कर की जा रही है। इस बीच बता दें कि भारतीय जनता पार्टी ने भी अपने 12 उम्मीदवारों की सूची जो है वो जारी कर दी है। बता दें कि भारतीय जनता पार्टी 12 सीटों पर चुनाव लड़ रही है और अपने 12 उम्मीदवारों की सूची जो है वो कल जारी कर दिया गया है। बता दें कि इस सूची में कई लोगों के जो नाम हैं वो जो निम्न वर्तमान एमएलसी थे उनका नाम जो है इस लिस्ट में नहीं है, तो कई पुराने चेहरों पर भी भरोसा जताया गया है। लेकिन सबसे चौंकाने वाली बात यह है कि सारण से निवर्तमान एमएलसी Sachidanand Rai, जो बीजेपी के बड़े नेता माने जाते हैं, उनका टिकट जो है वो कट गया है। धर्मेंद्र कुमार सिंह जो है उनको उम्मीदवार बनाया गया है। बता दें कि तकरीबन चार से पाँच महीने से Sachidanand Rai लगातार अपने क्षेत्र के नेताओं से, प्रतिनिधियों से मुलाकात कर रहे थे और एक एक प्रतिनिधि से तीन बेर चार बेर मुलाकात की उन्होंने और लगातार तैयारियां शुरू कर दी थी। उनका कहना था कि पार्टी के नेताओं से आश्वासन मिला था कि इस बार भी उन्हें चुनावी मैदान में उतारा जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। हालांकि उनका टिकट क्यों कटा है इस बात की जानकारी अभी तक किसी को नहीं है। Sachidanand Rai ने कई इंटरव्यू में यह भी कहा है कि पार्टी आलाकमान का फैसला है जिसका स्वागत हम सभी को करना चाहिए। देखिए, Sachidanand Rai का टिकट कटना एक बड़ा सवाल खड़ा हो जाता है और धर्मेंद्र कुमार सिंह जो जिनको उम्मीदवार बनाया गया है, अगर उनके बारे में अगर बात की जाए तो मांझी विधानसभा से उन्होंने चुनाव भी लड़ा था, हार भी गए। और बात की जाए उनके पारिवारिक बैकग्राउंड पे तो कहा जा रहा है कि उनकी पत्नी जो है वो इस बार पंचायत चुनाव में उतरी थी, जिला परिषद की चुनाव लड़ी, हार गई थी और लेकिन बीजेपी ने उन्हें अपना उम्मीदवार बनाया है एमएलसी का। सारण स्थानीय प्राधिकार क्षेत्र से बीजेपी के उम्मीदवार जो है धर्मेंद्र कुमार सिंह होंगे। सोमवार से पर्चा दाखिल करने का जो है सिलसिला शुरू हो जाएगा, लेकिन Sachidanand Rai का टिकट क्यों कटा है यह अब तक जान पाना मुश्किल है। लेकिन ज़रा याद कीजिए, 2019 का लोकसभा चुनाव हो या 20 का विधानसभा चुनाव हो, पार्टी की बातों से, यूँ कहे तो पार्टी की राय से अलग राय लगातार Sachidanand Rai जो है अपनी बातें रखते आए हैं। याद कीजिए, जब विधानसभा का चुनाव हुआ और जो परिणाम आए, भारतीय जनता पार्टी जब सीटों की बढ़ोतरी हुई, उसके बाद Sachidanand Rai ने साफ तौर पे कहा है कि चौहत्तर सीट बीजेपी ने जीता है, तो ऐसे में बीजेपी को खुद जो है वो सीएम कैंडिडेट जो है देने चाहिए। कई बयानबाजी जो है Sachidanand Rai वो करते रहे हैं और इस वक्त जो खबर है कि Sachidanand Rai की टिकट जो है वो भारतीय जनता पार्टी ने काट दी है। एक बड़े नेता माने जाते हैं, पढ़े लिखे हैं, कुछ होना चाहिए, सब कुछ है, एमएलसी भी रहे हैं, निवर्तमान एमएलसी सारण से हैं और उनका टिकट जो है वो काट दिया गया है। और धर्मेंद्र कुमार सिंह जो जिनको सारण से एमएलसी का उम्मीदवार बीजेपी ने बनाई है। इसको हम इतना ही। Bihar, नमस्कार।